नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग ultrasonics, एकॉस्टिक्स और उसके एप्लीकेशंस को कंटिन्यू कर रहे हैं। मेरे प्यारे व्यूअर्स देखिए, पिछली वीडियो में हम लोगों ने देखा कि ultrasonic wave, okay, classification of sound waves and properties of ultrasonic waves को डिस्कस किया। फिर हम लोगों ने ultrasonic waves को कैसे डिटेक्ट कर सकते हैं उसके लिए कुछ छोटे-छोटे मेथड्स देखे। ओके, एंड then आज के इस वीडियो में हम लोग क्या कर रहे हैं, ultrasonic waves अगर किसी liquid में प्रोपगेट करता है तो उसका Velocity कैसे पता कर सकते हैं, साथ ही साथ उसका Wavelength कैसे पता कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में हम लोग वही डिस्कस करने वाले हैं। देखिए मेरे प्यारे व्यूअर्स, आपका जो सिलेबस है उसके टॉपिक के अनुसार है ना, उसमें दिया हुआ होगा determination of velocity of ultrasonic waves in liquid. Okay, but देखिए चूंकि ultrasonic वेव क्या है, ये भी एक प्रकार का वेव है, और हम लोगों ने जब concept of wave velocity discuss किया था, एक वीडियो है जहां पर हम लोगों ने वेव Velocity के कंसेप्ट को डिस्कस किया है। ओके, अगर है ना, एक छोटा सा वीडियो है, चार या पाँच मिनट का है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो एक बार देखिए, डेफिनेटली हेल्पफुल होगा आपके लिए। ओके, सो ultrasonic वेव क्या है, ये भी एक प्रकार का वेव है, है ना। तो इसका जो Velocity होगा वो है ना, वेव Velocity आपको पता है किससे इक्वल होता है, फ्रीक्वेंसी इनटू Wavelength के प्रोडक्ट से इक्वल होता है। उसी प्रकार जो Velocity होगा आपका ultrasonic वेव का, वो फ्रीक्वेंसी इनटू Wavelength से इक्वल होगा। ओके, दैट्स वाई पहले हम लोग Wavelength पता करेंगे एंड then हम लोग ultrasonic वेव के Velocity को डायरेक्ट उस फॉर्मूला की मदद से पता कर सकते हैं, ठीक है ना। सो Acoustic grating का मेथड है ये, है ना। और पहले तो हमें समझना चाहिए कि ये Acoustic grating का मेथड है क्या। ओके, ठीक है ना। सो बेसिकली हमारा जो टॉपिक है वो क्या है, determination of wavelength and velocity of ultrasonic wave in liquid. Okay, और ये जो मेथड है इसे कहते हैं Acoustic Grating का मेथड, या आप ऐसा कह सकते हो कि जो प्रिंसिपल है, है ना, इस पूरे एक्सपेरिमेंट का या फिर पूरे डिटर्मिनेशन का जो प्रिंसिपल है, उस प्रिंसिपल को कहते हैं Acoustic Grating प्रिंसिपल। ओके, ठीक है, ऐसा कह सकते हैं। तो चलिए पहले हमें यह समझना चाहिए कि आखिर ये Acoustic Grating method है क्या, अर्थात प्रिंसिपल क्या है यहाँ पर कार्य करने का, ठीक है। प्रिंसिपल, फिर हम लोग थोड़ा सा इसके एक्सपेरिमेंटल सेटअप की बात करेंगे जिसमें कंस्ट्रक्शंस भी देखेंगे, एंड then इसके वर्किंग की बात करेंगे और फिर कुछ कैलकुलेशंस करेंगे, ठीक है। तो चलिए मेरे प्यारे व्यूअर्स देखिए, सबसे पहले, ओके, सबसे पहले ये जो डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट है ultrasonic waves के द्वारा जो किसी liquid के थ्रू पास कर रही है, इसे सबसे पहले 1932 में, ओके, 1932 में ऑब्जर्व किया गया था दो अमेरिकन साइंटिस्ट्स के द्वारा, या यूं कह सकते हैं अमेरिका में ये इसे ऑब्जर्व किया गया था 1932 में डीबे और सीयर्स के द्वारा। ओके, देखिए होता क्या है कि है ना, एक liquid का कॉल्यूम होता है, उस liquid के कॉल्यूम से ultrasonic waves जो है पास कर रही होती है, ठीक है।
और जब उस पर लाइट पड़ता है तो वो जो है, है ना, वहाँ से लाइट का डिफ्रैक्शन होता है। ओके, तो ये जो डिफ्रैक्शन है लाइट का Ultrasonic waves से जो liquid के थ्रू पास कर रही है, इसे सबसे पहले डीबे और सीयर्स ने 1932 में ऑब्जर्व किया था। Okay okay, so what happen, सबसे पहले तो हमें ये देखना चाहिए कि भाई होता क्या है जब एक liquid के थ्रू Ultrasonic वेव पास कर रही होती है और है ना, और अगर हम लोग उस liquid कॉलम पर है ना लाइट सोर्स दे दे तो क्या होता है वहां पर। तो पहले हमें थोड़ा ये समझना चाहिए। ओके, तो इसके लिए मेरे प्यारे व्यूअर्स हम लोग यहाँ पर एक छोटा सा थिंग समझने का कोशिश करते हैं। मान लीजिए ये liquid कॉलम है आपका, ओके, और जैसे ही इसमें Ultrasonic waves इस liquid कॉलम से पास करता है ना, होता क्या है कि यहाँ पर स्टेशनरी वेव्स फॉर्म हो जाता है। आप ऐसा भी कह सकते हो स्टेशनरी Ultrasonic waves फॉर्म हो जाता है। ओके, है ना, इस प्रकार से कि एक रीजन कंप्रेस्ड होता है, एक रीजन रेरिफाइड होता है। ओके, और जब Ultrasonic waves आप इससे पास करते हो है ना, तो क्या होता है, हमें डिफ्रैक्शन पैटर्न मिलता है। तो हम लोग ये कहते हैं कि यहाँ पर ये जो liquid कॉलम था, ओके, ये जो है डिफ्रैक्शन एलिमेंट की तरह काम किया, डिफ्रैक्शन ग्रेटिंग की तरह काम किया। ओके, इसलिए इस मेथड को Acoustic grating का मेथड कहा जाता है। ओके, यहाँ पे लिखा है हम लोगों ने कि when ultrasonic waves having wavelength lambda u, okay, are propagated in a liquid, the density varies from layer to layer due to periodic variation of pressure. आपको पता है Ultrasonic वेव क्या है, कंप्रेशन और रेरिफैक्शन के फॉर्म में प्रोपगेट करता है। तो कंप्रेस्ड रीजन में जो डेंसिटी होता है, है ना, वो ज़्यादा होता है क्योंकि वहाँ पर प्रेशर वेरिएशन भी काफ़ी होता है। और प्रेशर वेरिएशन क्या है, लेयर टू लेयर बदल रहा है। कंप्रेशन से रेरिफैक्शन क्या होता है, प्रेशर बदलते रहता है। दैट्स वाई डेंसिटी भी जो है लेयर से लेयर वेरी करती है क्योंकि वहां पर पीरियोडिक वेरिएशन होता है किसमें, प्रेशर में। ओके, नाउ अब इस कंडीशन के अंदर जब हम लोग एक मोनोक्रोमेटिक लाइट को क्या करते हैं, पास करवा देते हैं इस liquid से एट राइट एंगल्स, मतलब liquid कॉलम राइट एंगल पर रहे और लाइट जो है, मतलब लाइट जो है पास करे और liquid लाइट राइट एंगल्स पर रहे, कुछ इस प्रकार से, ये राइट एंगल्स पर है, इधर से लाइट पास कर रही है, ठीक है। Okay, if under this condition, okay, monochromatic light is passed through the liquid at right angles to the waves, the liquid behaves as a diffraction grating, है ना। तो जो liquid है वो डिफ्रैक्शन ग्रेटिंग की तरह बिहेव करता है। और इसी ग्रेटिंग को, इसी ग्रेटिंग को हम लोग क्या कहते हैं, Acoustical grating कहते हैं। और चूंकि हम लोग इस मेथड की मदद से Ultrasonic वेव के Wavelength और Velocity को पता कर सकते हैं, इसलिए हम लोग इस मेथड को क्या कहते हैं, Acoustical grating का मेथड या acoustic grating method. Okay, This grating behaves in the same way as ruled grating, hence this method can be useful for finding the wavelength and velocity of ultrasonic waves in liquid. This method is known as acoustic diffraction method. Okay, देखो ये आपका पूरा क्या है, प्रिंसिपल है किसका, determination of velocity of ultrasonic waves in liquid. ये प्रिंसिपल है। ओके, ये प्रिंसिपल है। या फिर अगर आपसे पूछे कि Acoustic grating method क्या होता है, तो you have to write this all. Okay, अगर आप इतना लिखेंगे तो अच्छा खासा हो जाएगा, ठीक है। Acoustic Grating Method क्या है यहाँ तक में आपको ये बताना होगा, ठीक है। अब ये तो बात होगी कि प्रिंसिपल की, प्रिंसिपल ऑफ वॉकिंग क्या है। Now let us see the experimental setup कि भैया एक्सपेरिमेंटल सेटअप किस प्रकार का दिखता है। तो ये जो आप देख रहे हैं ये एक्सपेरिमेंटल सेटअप है। ओके, इसमें जो है पहले तो आप यहाँ पर देखिए लिक्विड कॉलम की जो बात की गई है वो ये वाला है लिक्विड। ओके, जो एक ग्लास टैंक में भरा हुआ है, ये ग्लास टैंक है ये वाला। ओके, इसमें लिक्विड आपका भरा हुआ है। ओके, और इस ग्लास टैंक के अंदर में ही आप देखिए हम लोगों ने यहाँ पर क्या किया है, एक क्वार्ट्ज क्रिस्टल रखा है। ये क्वार्ट्ज क्रिस्टल है। क्वार्ट्ज क्रिस्टल क्या होता है, एक पीजियो इलेक्ट्रिक मटेरियल होता है, है ना, आपको पता है। और इस क्वार्ट्ज क्रिस्टल को हम लोग क्या किए हैं, दो इलेक्ट्रोड्स के बीच हम लोग कनेक्ट किए हैं, किससे, एक पीजियो इलेक्ट्रिक सर्किट या पीजियो इलेक्ट्रिक ऑसिलेटर से कनेक्ट किए हैं, ताकि जब हम लोग इसको डिस्टर्ब करें, ये जो क्वार्ट्ज क्रिस्टल है जब हम लोग इसको डिस्टर्ब करें तो इस लिक्विड में, है ना, Ultrasonic waves प्रोड्यूस हो। ओके, है ना। और यहाँ पर देखिए इसका जो ये जो अपर वाला जो हिस्सा है, ऊपर वाला जो हिस्सा है आपका ऊपर वाला, यहाँ पर हम लोगों ने एक रिफ्लेक्टर लगाया है। ये रिफ्लेक्टर क्या करेगा, यहाँ पर जो वेव्स बनेगा, ओके, Ultrasonic waves जो यहाँ बनेगा उसको ये रिफ्लेक्ट करेगा, ताकि यहाँ पर हमें कुछ स्टेशनरी वेव्स मिल सके। ये हम लोग अगले फिगर में देखेंगे, ठीक है। नाउ लेट्स सी, यहाँ पर देखिए कॉलीमीटर है, ठीक है। इसके अंदर हम लोगों ने यहाँ पर एक लेंस एल वन लिया है, ताकि ये जो सोर्स ऑफ लाइट है, ये जो सोर्स है लाइट का, जहाँ से लाइट आ रहा है, उसको ये जो लेंस एल वन है ये क्या करे, फोकस करे। कहाँ पर, इस स्लिट पर फोकस करे, है ना। ये स्लिट है आपका ये वाला, और स्लिट के बाद एक और लेंस लिए हैं एल टू, ये क्या करेगा, स्लिट से आने वाली लाइट को इस पर फोकस कर देगा, इस लिक्विड पर फोकस कर देगा। ओके, है ना। अब लिक्विड पर आएगा तभी तो हमें इधर साइड यहाँ पर टेलीस्कोप से हम लोग देख करके पता चलेगा कि यहाँ डिफ्रैक्शन हो रहा है या फिर नहीं। ओके, अगर ये क्वार्ट्ज क्रिस्टल रेस्ट पर रहेगा तो डिफ्रैक्शन नहीं होगा। ओके, हमें किसी भी प्रकार का कोई डिफ्रैक्शन पैटर्न नहीं मिलेगा। लेकिन जब हम लोग इसको डिस्टर्ब करेंगे, है ना, एक्साइट करेंगे इस क्वार्ट्ज क्रिस्टल को, ओके, तो इसमें वेव्स प्रोड्यूस होगा, है ना, है ना। और वेव्स प्रोड्यूस होगा तभी तो वो, है ना, हमारा डिफ्रैक्शन ग्रेटिंग की तरह काम करेगा, तभी तो लिक्विड डिफ्रैक्शन ग्रेटिंग की तरह काम करेगा, है ना, है ना। हमने कहा ना कि if under this condition monochromatic light is passed through the liquid at right angles to the waves, है ना, इसमें जो वेव्स बना है, इसमें जो Ultrasonic waves बना है, okay, the liquid behaves as a diffraction grating. Okay, समझ पा रहे हैं थिंग्स को? आइए थोड़ा सा यहाँ पर थिंग्स को देखते हैं। It consists of a glass tank. Okay, एक ग्लास टैंक कंसिस्ट करता है फिल्ड विथ लिक्विड, इसमें लिक्विड फिल्ड है। A piezoelectric crystal quartz is fixed at the bottom of the glass tank. यहाँ पर देखिए कहा था हम लोगों ने, and is connected with piezoelectric oscillatory circuit, है ना, ताकि इसको एक्साइट किया जा सके, तभी तो यहाँ पर Ultrasonic waves हम लोग इसमें प्रोड्यूस कर सकेंगे। अपने से तो Ultrasonic वेव प्रोड्यूस नहीं होगा ना, इसलिए। Okay, and.
An incandescent lamp is used as a monochromatic source, है ना, यहाँ पर ये लैंप है, इसको हम लोग मोनोक्रोमेटिक सोर्स के रूप में यूज करेंगे। And telescope arrangement is used to view the diffraction pattern, यहाँ पर ये टेलीस्कोप अरेंजमेंट है। Okay, a collimator consisting of two lenses, दो lenses L one and L two use to focus light effectively in the glass tank. Now let us see how it works. देखिए यहाँ से मान लीजिए दो रे आया, ऐसे तो ढेर सारे रेज हो गए, हम लोग दो रे कंसिडर कर रहे हैं, तो ये जो रेज है इनको ये फोकस कर देगी इधर साइड में, ठीक है, ऐसे फोकस हो जाएगा यहाँ से इस लेंस पर, ठीक है ना, ओके लेंस पर। एंड then यहाँ से जो ये जो रेज है ये लेंस क्या करेगी, इसको यहाँ से फोकस कर देगी, कहाँ पर, इस पर, इस पर, ठीक है, इस पे फोकस कर देगी इसको ये, ठीक है, है ना। एंड then जब ये liquid पर आएगा, मान लीजिए मोनोक्रोमेटिक सोर्स ऑफ लाइट इस liquid पर आया और हमारा जो क्वार्ट्ज क्रिस्टल है वो रेस्ट पर है, तो इस स्थिति में हम लोग को ये जो स्लिट है ना, केवल इसी का इमेज जो है टेलीस्कोप में देखने को मिलेगा। लेकिन जब हम लोग इस क्वार्ट्ज क्रिस्टल को डिस्टर्ब करते हैं इस पीजो इलेक्ट्रिक ऑसिलेटर सर्किट की मदद से, तो क्या होता है, यहाँ पर Ultrasonic waves इसमें बनता है और ये Ultrasonic waves जो है जब रिफ्लेक्टर रिफ्लेक्ट करता है यहाँ पर वो स्टेशनरी वेव बन जाता है। ओके, तो ये आपका एक्सपेरिमेंटल सेटअप है। किसका एक्सपेरिमेंटल सेटअप है? फॉर, अ, ऐसा कह सकते हैं Acoustic Grating Method का एक्सपेरिमेंटल सेटअप है, या फिर determination of wavelength and velocity of ultrasonic waves in liquid का ये आपका एक्सपेरिमेंटल सेटअप। ओके, अब बात करते हैं इसके वर्किंग की। प्यारे व्यूअर्स देखिए वर्किंग के लिए थिंग्स यहाँ पे लिखा है हम लोगों ने, एक्सपेरिमेंटल सेटअप आप समझ गए होंगे, आपको इसमें कुछ भी पूछना होगा तो कमेंट कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए हमने पहले ही आपको कहा यहाँ पर दो पॉइंट्स में हम लोग जो है वर्किंग को देखेंगे। पहला क्या है, when the piezoelectric crystal is kept at rest and the source of light is switched on, we only get a single image of slit, this is there is no diffraction, ठीक है, है ना। पहला केस मान लीजिए आपने पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल को रेस्ट पर रखा है ना, और यहाँ से है ना जो मोनोक्रोमेटिक सोर्स ऑफ लाइट है वो इन लेंसेज के द्वारा इस पर फोकस कर दिया गया इस liquid पर। तो इस स्थिति में जब पीजो इलेक्ट्रिक हमारा जो क्रिस्टल है क्वार्ट्ज क्रिस्टल ये रेस्ट पर है, इस स्थिति में हमें जो टेलीस्कोप पर इमेज मिलेगा वो केवल और केवल इस स्लिट का होगा, मतलब यहाँ किसी भी प्रकार का कोई डिफ्रैक्शन पैटर्न नहीं मिलेगा, ठीक है। दूसरा केस है कि जब हम लोग पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल को डिस्टर्ब करेंगे, ओके, हमारा मेरे प्यारे व्यूअर्स जब आप इस पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल को डिस्टर्ब करोगे तो क्या होगा, यहाँ पर आपका जो है कुछ वेव्स बनेगा। देखिए ऐसे हम लोग आपको यहाँ पर क्रिस्ट और ट्रफ के फॉर्म में दिखा रहे हैं, लेकिन एक्चुअली में क्रिस्ट और ट्रफ के फॉर्म में नहीं बनता, वो कंप्रेशन और रेरिफैक्शन के फॉर्म में हो तो बनता है, ठीक है ना। तो आप इसको ड्रॉ मत करिएगा, हम लोग बस आपको दिखाने के लिए ये चीज़ ड्रॉ कर रहे हैं, ठीक है ना।
है ना। तो यहाँ पर क्या होगा, Ultrasonic waves बन जाएगा। ये वेव्स जो है, है ना, इस रिफ्लेक्टर के द्वारा रिफ्लेक्ट हो जाएगा और यहाँ पर आपका स्टेशनरी वेव्स फॉर्म हो जाएगा। इस प्रकार से मेरे प्यारे व्यूअर्स कि यहाँ पर जो एंटी नोड है, ठीक है ना, एंटी नोड जो है वहां पर जो डेंसिटी है वो कम हो जाएगा और जो नोड है वहां पर डेंसिटी बढ़ जाएगा। ओके, और इस स्थिति में जब लाइट यहां से पास करेगा, ओके, तो हमें यहां पर टेलीस्कोप पे कुछ डिफ्रैक्शन पैटर्न देखने को मिलेगा। ये दूसरा, दूसरा स्टेप है ना। When the piezoelectric crystal is excited, excited मतलब वही डिस्टर्ब करना, जब आप ऑसिलेटर को ऑन कर देंगे तो वो क्या होगा, पीजोइलेक्ट्रिक क्रिस्टल वाइब्रेट करेगा, तो वहां पर वेव्स बनेगा। Okay, using piezoelectric oscillator circuit ultrasonic waves are produced and are pass through the liquid, liquid से पास करेगा। These ultrasonic waves are reflected by the reflector and form a stationary wave pattern with nodes and antinodes in the liquid. Okay, क्या होगा, एक अल्ट्रा स्टेशनरी वेव फॉर्म कर देगा, या आप ऐसा भी कह सकते हैं Ultrasonic स्टेशनरी वेव होगा। Okay, okay, with nodes and anti nodes in the liquid. Now at nodes, है ना, नोड्स पर जो डेंसिटी होगा लिक्विड का वो क्या होगा, ज्यादा होगा, लेकिन एंटी नोड्स पर जो डेंसिटी होगा लिक्विड का वो कम होगा। Okay, now when the monochromatic light is passed, अब इस स्थिति में जब मोनोक्रोमेटिक सोर्स से लाइट को पास करवाया जाता है तो लिक्विड जो है डायरेक्टिंग एलिमेंट की तरह काम करता है और ये जो है लाइट को डायरेक्ट करता है, है ना, और हमें जो है एक डिफ्रैक्शन पैटर्न देखने को मिलता है जिसमें central maxima, central minima, principal maxima जो है हम लोग टेलीस्कोप से ऑब्जर्व कर पाते हैं। कुछ इस प्रकार का सिनेरियो यहाँ पर बनता है, ठीक है ना। सो, यहाँ पर देखिए आप मोनोक्रोमेटिक सोर्स ऑफ लाइट जो लेंसेज के द्वारा जो कॉलीमेटर में प्रेजेंट है, है ना, प्रेजेंट है ना यहाँ पर कॉलीमेटर में, इनके द्वारा जो है फोकस कर दिया गया ग्लास टैंक पर। ओके, और यहाँ पर जो स्टेशनरी वेव्स फॉर्म थी, है ना, ये क्या किया, डायरेक्टिंग एलिमेंट की तरह काम किया। ओके ओके, और फिर हमें जो है इसके बाहर कुछ इस प्रकार का second order, first order, zero order, first order, second order, इस तरह का हमें डिफ्रैक्टेड बीम ऑफ लाइट यहाँ पर मिला। ओके, जहाँ पर आप देखिए फर्स्ट ऑर्डर पर आपको सेंट्रल मैक्सिमम मिला, फिर दोनों तरफ आपको है ना मिनिमम मिला है। ओके, इस प्रकार का जो है पूरा सिनेरियो बनता है। तो ये आपका क्या हो गया, वर्किंग हो गया किसका, ये आपका वर्किंग हो गया Acoustic Grating Method का, ठीक है। नाउ अब जो है हमें कुछ कैलकुलेशंस करनी चाहिए, ठीक है। यहाँ तक का थिंग आप समझ गए हैं, हमें कुछ कैलकुलेशंस करनी चाहिए, तभी तो जो हमारा एम है Velocity of Ultrasonic wave पता करने का वो पता चलेगा। देखिए डिफ्रैक्शन ग्रेटिंग जब आप पढ़ेंगे तो हमारे पास एक कंडीशन होता है सेंट्रल मैक्सिमा का, D, D sine theta is equal to N lambda.
ओके, यहाँ पर देखिए डी जो है ना, ये जो डी है ये क्या है, डिस्टेंस है, दो सक्सेसिव नोड्स और एंटी नोड्स के बीच का डिस्टेंस है। ओके, ये जो एन है ये वाला, ये आपका ऑर्डर ऑफ स्पेक्ट्रम है, या आप ऐसा भी कह सकते हैं, अ, ऑर्डर ऑफ डिफ्रैक्शन भी कह, कह सकते हो आप। ओके, ये जो लैम्डा है ये मोनोक्रोमेटिक सोर्स ऑफ लाइट जो हम लोग यूज़ किए हैं ना, ये वाला मोनोक्रोमेटिक सोर्स ऑफ लाइट, इसका Wavelength है। ओके, और ओके, और यहाँ पर ये जो डी है ये actually lambda U by two से इक्वल है। लैम्डा यू क्या है, ये Ultrasonic वेव का Wavelength है, ठीक है ना। सो, ये जो कंडीशन है इसी कंडीशन की मदद से हमें Wavelength भी पता चल जाएगा Ultrasonic वेव का और Velocity भी। देखिए डी क्या है, लैम्डा यू बाई टू है, क्योंकि देखिए कहने का अर्थ ये है कि मान लीजिए कुछ इस प्रकार से एक वेव है, ठीक है ना, तो ये पूरा यहाँ से यहाँ तक का लैम्डा यू डिस्टेंस है, लेकिन एक छोटा जो डिस्टेंस है, ओके, ये डी से इक्वल है आपका, ठीक है ना। सो इसलिए हम लोग जो है डी को लैम्डा यू बाई टू लिए हुए हैं, ठीक है ना। नाउ अब ऐसा करते हैं हम लोग कि ये, ये जो डी है इसके जगह पर लैम्डा यू बाई टू रख देते हैं। ओके, नाउ अगर उस डी के जगह पर लैम्डा यू बाई टू रख दे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, sine theta is equal to n lambda. Now we can also write it as lambda u is equal to, uh, two n lambda by sine theta, ठीक है ना। आपको ये जो एक्सप्रेशन मिल रहा है lambda u is equal to two n lambda by sine theta, ये क्या है, ये आपका Wavelength है। ओके, ये है आपका Wavelength of ultrasonic waves, okay, in liquid. Ultrasonic waves जो liquid में है उसका ये Wavelength है। Lambda u is equal to two n lambda, n क्या है, ऑर्डर ऑफ डिफ्रैक्शन या ऑर्डर ऑफ स्पेक्ट्रम, लैम्डा क्या है, मोनोक्रोमेटिक सोर्स ऑफ लाइट जो लिए है उसका Wavelength है। साइन थीटा मतलब साइन थीटा हम लोग यूज करते हैं, बट जो थीटा है ये एक्चुअली में एंगल ऑफ डिफ्रैक्शन है, ठीक है, एंगल ऑफ डिफ्रैक्शन है थीटा, ध्यान रखिएगा। Now as we know that, okay, as we know that, या फिर आप ऐसा लिख सकते हैं as we have studied in, in concept of wave velocity. जब हम लोग वेव Velocity के कंसेप्ट को डिस्कस कर रहे थे तो वहां पे हम लोगों ने पढ़ा था कि जो वेव Velocity होता है, ओके, जो वेव Velocity होता है ये एक्चुअली फ्रीक्वेंसी इनटू Wavelength का प्रोडक्ट होता है। ओके, उसी प्रकार हम लोग ये कह सकते हैं कि यहाँ जो Ultrasonic वेव है इसका जो Velocity है, चलिए उसको मान लेते हैं वी यू। ओके, तो ये जो है इक्वल होगा किससे, आपका फ्रीक्वेंसी ऑफ वेव या ultrasonic wave into wavelength of ultrasonic wave. Okay, so अगर आप फ्रीक्वेंसी तो हम लोग ऑसिलेटर की मदद से पता कर सकते हैं Ultrasonic वेव्स का। Okay, so this is the required expression for Velocity of ultrasonic waves in liquid. आप चाहो तो लैम्डा यू जो है इसका वैल्यू यहाँ पर रख करके एक और एक्सप्रेशन लिख सकते हैं कि V U is equal to okay two F N lambda by sine theta. Okay, इस प्रकार से भी जो है आप velocity of ultrasonic waves in liquid का एक्सप्रेशन लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये जनरल सा कैलकुलेशन है, इसमें कोई बड़ा कैलकुलेशन नहीं करना है आपको, ठीक है ना, छोटा सा कैलकुलेशन। ओके, सो समझ पा रहे हैं हम लोग जो है Acoustic Grating का मेथड किसे कहते हैं, ये आप यहाँ से लिख पाएंगे। बेसिकली Acoustic Grating का जो मेथड है ये एक्चुअली प्रिंसिपल है, है ना, determination of velocity of ultrasonic waves in liquid को, है ना, मतलब ऐसा कह सकते हो कि ultrasonic waves जो liquid में है उसका Velocity को डिटरमाइन करने के लिए प्रिंसिपल जो प्रयोग कर रहे हैं वो क्या है, Acoustic Grating का मेथड है। हो सकता है आपसे पूछे कि Acoustic Grating क्या होता है, so you have to write this all, है ना, आप इसको लिख सकते हो। और जो डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट था ultrasonic waves के द्वारा liquid में, ओके, वो 1932 में शियर्स और डीवे के द्वारा ऑब्जर्व किया गया। ये आपका जो है ये वर्किंग है। ओके, ये एक्सपेरिमेंटल सेटअप ध्यान रखिएगा, एक्सपेरिमेंटल सेटअप को, ठीक है, अच्छे से स्क्रीनशॉट लेकर के थिंग्स को आप लिख पाएंगे। ये एक्सपेरिमेंटल सेटअप है, ठीक है, ये नीचे का हिस्सा, ओके, और यहाँ पर जो है ये वर्किंग है आपका, दो हिस्से में हम लोगों ने वर्किंग लिया, एक बार क्रिस्टल रेस्ट पर था, एक बार क्रिस्टल को एक्साइट किया गया हमारे द्वारा जो ऑसिलेटर है पीजो इलेक्ट्रिक ऑसिलेटर की मदद से, और ये दूसरा इमेज है, ठीक है। तो आशा है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुआ होगा, determination of wavelength and velocity of ultrasonic waves in liquid. अगर आपको कुछ भी पूछना है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, और जो हमारा playlist है ultrasonic waves acoustics and applications का, उसे एक बार ज़रूर से ज़रूर चेक करिए।